जब हम 15-16 साल के होने लगते हैं ना तो सबसे कॉमन इशू फेस करते हैं वो है Pimple Acne. और इसको लेके यार जो कॉन्फिडेंस की वाट लगती है वो तो एक अलग लेवल पे। कॉलेज आते हैं जिनके तो चेहरे साफ हैं वो तो बढ़िया चमक रहे होते हैं, जिनके बेचारे एक्ने पिंपल हो जाते हैं वो कहीं ना कहीं ऐसे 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 करके इग्नोर करते हैं सबको। Hello everyone, welcome to Upasana Ki Duniya. कैसे आप सब? उम्मीद करती हूँ सब बहुत अच्छे हैं, सबकी लाइफ बहुत अमेजिंग चल रही है। एंड Pimple Acne, तो Pimple Acne से सब लोग परेशान हैं। कारण तो बहुत सारे हैं, लेकिन आज हम एक एक को लेके उस पर चर्चा करेंगे। सबसे पहले यार बात करते हैं हमारे लीवर की। अगर हमारा डाइजेशन अच्छा नहीं है, बहुत क्रॉनिक कॉन्स्टिपेशन है, कब्ज रह रही है, तब भी Pimple Acne होने के चांसेस हो जाते हैं, क्योंकि आव बनता है, आम, ठीक है, आव, आम, बाय, कुछ भी आप बोल सकते हैं। स्किन बहुत ज़्यादा ऑयली है तब भी Pimple Acne आएंगे। हार्मोनल इम्बैलेंस है तब भी Pimple Acne आएंगे। PCOD है तब भी Pimple Acne आएंगे। कोई हार्मोन बहुत ज़्यादा बढ़ गया तब भी एक्ने आएंगे। मतलब बहुत सारे फैक्टर हैं और कईयों में तो ऐसे हो गया कि जेनेटिकली वो सालों दर ख़त्म ही नहीं होते। मतलब इवन मैं भी कई पेशेंट से मिलती हूँ जिनके 20-20 साल हो गए कभी एक्ने पिंपल ख़त्म नहीं हुए। और कुछ लोग होते हैं जैसे बॉयज़ हैं, उनमें प्रोटीन के इनटेक से एक्ने पिंपल आना स्टार्ट हो जाते हैं। जैसे मानो कि उन्होंने जिमिंग करी, ठीक है, इन सब चीज़ों का एक्सेसिव इनटेक कर लिया, ठीक है, जो वो प्रोटीन या सप्लीमेंट बता रहे हैं वो भी वन ऑफ द फैक्टर है। तो इन सब फैक्टर्स का आपको फाइंड करना है कि क्या रीज़न है, उसके अकॉर्डिंगली आपको काम करना स्टार्ट करना है। अगर आपको पता है कि ये कारण है तो आप उसका प्रॉपर ट्रीटमेंट लो, उसके साथ ये रेमेडी फॉलो करो। और आज की रेमेडी में भी 7 days acne pimple challenge है आप लोगों के लिए। डेफिनेटली जो लोगों को सालों से डिफरेंस नहीं आया, इस 7 दिन में आपको वो डिफरेंस आएगा। हमारा जो फेस पैक है ना, इतना अमेजिंग रिजल्ट है, इतना अमेजिंग रिजल्ट है, जब आप एक बार ट्राई करेंगे ना आपको पता चलेगा। जस्ट 500 उसकी कॉस्ट है, आपका 1.5 महीना 2 महीने आराम से चलेगा और आपको बहुत अमेजिंग रिजल्ट मिलेगा। अब होता है कि जब Pimple Acne होते हैं हम टच करते रहते हैं, वहाँ पे स्कार बन जाते हैं, गड्ढे बन जाते हैं। अगर आप इन चीज़ों से छुटकारा पाना चाहते हो तो आप इस नंबर पर कॉन्टैक्ट कर सकते हो। और रेमेडी करते हैं स्टार्ट। तो सबसे पहले जय तुलसी माता। तुलसी माता का वो हम मतलब तुलसी माता की हम पूजा करते हैं, ठीक है, हमारे आंगन की शोभा बढ़ाती है। वैसे ही बहुत सारी बीमारियों में तुलसी के ड्रॉप्स यूज़ किए जाते हैं, जैसे कि अस्थमेटिक है, रेस्पिरेटरी सिंड्रोम है। वैसे ही हमारे चेहरे के लिए आज मैं बताने वाली हूँ आपको 2 से 3 रेमेडीज़, ठीक है। तुलसी वाटर टोनर, जिन भी लोगों को एक्ने पिंपल है जिसमें पस नहीं भरती है, ठीक है, सिंपल एक्ने हैं, होते हैं ठीक हो जाते हैं, होते हैं ठीक हो जाते हैं, उनको क्या करना है, आपको 20 पत्ते तुलसी के लेने हैं, एक कांच का गिलास जो है वो लेना है, उसमें पानी डालना है, उसमें 20 पत्ते तुलसी के डाल के आपको ओवरनाइट सोक करना है, पूरी रात रखना है। सुबह उठ के उसे मसल दें और उसे छान ले छन्नी से, जो वो पानी बच गया आप उसे फ्रिज में स्टोर कर लीजिए एक स्प्रे बॉटल में। That's it. आपको दिन में 3 से 4 बार अपने फेस पे स्प्रे करना है। स्प्रे करने के बाद इस तरह से डैब कर देना है, इस तरह से।
लगभग एक मिनट के लिए। इस तरह से आप देखिएगा, मैं बोलूँगी नहीं, फिर आपको मूवमेंट समझ नहीं आएगी। एक मिनट के लिए आइज़ क्लोज करके आपको इस तरह से प्रेशर देना है, इतनी देर में वो सूख जाएगा और एब्जॉर्प्शन कर देगा। उसके बाद आपको वॉश करने की नीड नहीं है। ये तो हो गया जिनके पस वाले नहीं निकलते हैं। अब बात करेंगे जिनके इतने मोटे मोटे पस निकलती है बट उसकी जड़ें अंदर नहीं होती, सिर्फ पस निकल रही है। वहां पे आपको क्या करना है, एक कटोरी पानी लेना है, उसमें एक चम्मच नमक डालना है, जो हम नॉर्मल नमक यूज़ करते हैं। फिर कॉटन लेके अपने एक्ने या जो भी आपको पिंपल हो रहे हो उस पर इस तरह से सिकाई करनी है, धीरे धीरे करके। डेली दिन में दो बार आप सिकाई करना स्टार्ट करें और पंद्रह मिनट के बाद ठंडे पानी से चेहरे को धो लें, तो वो जो पस बन रही है उसको धीरे धीरे करके फिनिश करना स्टार्ट करेगा। अब तीसरे कैसे होते हैं जिनमें नीचे गांठें बनती है और ऊपर एक्ने जो हैं पस वाले निकलते हैं, या फिर इस तरह से पिन पॉइंटेड होते हैं, चुभते हैं। आप ऐसे ऐसे उसको दबाओगे तो उसमें से कील पूरा जो भी उसका वाइट कलर का पदार्थ होता है वो निकल जाता है बाहर। उस केस में हम क्या कर सकते हैं, वहाँ पे हमें यूज़ करना है राइस वाटर टोनर। तो आप सोचिए कि मैंने आज आपको तीन तरह के टोनर बताए और तीनों कंडीशंस में बताए। अब आपको खुद से जज करना है कि हमारे चेहरे पे किस तरह के एक्ने हैं, और अगर आपको लगता है इसमें से किसी भी तरह के एक्ने नहीं है तो वहाँ पे एक यूनिवर्सल टोनर है जो मैं आपको आगे बताऊंगी, आपको उसका इस्तेमाल करना है। अगर अभी तक भी हमारे चैनल को SCRIBE नहीं किया है, चैनल को SCRIBE करना है, वीडियो को लाइक करना है। Never ever compare your skin with other people, मैं हमेशा ये चीज़ बोलती हूँ। सेकेंडली, जो आपकी स्किन डैमेज हो रही है, ठीक है, आप उसको दोबारा से हील कर सकते हो सिर्फ आयुर्वेदा में। तो उसकी हीलिंग के लिए आप इस नंबर पे कांटेक्ट कर सकते हो, चाहे पिगमेंटेशन है, मेलाज्मा है, एक्ने, पिंपल स्कार, जो गड्ढे बन गए ना, आप उसे भी स्मूथ कर सकते हो चेहरे को बिल्कुल ऐसे। समय लगेगा, हंड्रेड परसेंट ठीक होगा। और जो लोग अभी तक बीमार हो चुके हैं, बीमार in the sense acne pimple से मेंटली भी बीमार हो चुके हैं, तो वो अब पूरी तरह से ठीक होना चाहते हैं, तब भी आप बेफिक्र होकर कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। अब जिनको कील बहुत ज़्यादा निकलते हैं, ब्लैक हेड्स है, वाइट हेड्स है, ठीक है, या तरह तरह की सिचुएशन, कई बार मीलिया डेवलप हो जाता है, वहाँ पे हम क्या करेंगे। तो राइस वाटर टोनर कैसे बनाना है, दो चम्मच राइस लेने हैं, आधी कटोरी पानी में ओवरनाइट सोक करना है, सुबह उठ के उसको रिंस कर ले, राइस अलग पानी अलग, और उसको स्प्रे करना है। जिन लोगों को कील मुहासे, ब्लैक हेड, वाइट हेड, ये सब सारी चीज़ें कॉमनली रहती हैं, अब वो क्या करें, वो कौन सा टोनर लगाएं, ऐसा कौन सा जादू करें, ठीक है। वो कहते हैं ना, जब स्किन खराब होती है इंसान सोचता है ऐसा कौन सा जादू टोना करेगी हमारी स्किन जल्दी से ठीक हो जाए और हमारा कॉन्फिडेंस बूस्ट हो जाए। तो ये जितनी मैंने चीज़ें बताई ना, ये समझ लीजिए वो ये वो जादू टोने हैं जो आपकी स्किन को बिल्कुल ठीक करने वाले हैं। एक वीक का चैलेंज मैं कह रही हूँ, आप लोग अपनी बिफोर आफ्टर पिक्चर शेयर करना, आपको खुद डिफरेंस समझ आएगा कि यार जो इतने सालों से ट्यूब लगा लगा के इनको दबाया है ना, वो इतने पैसे खर्च नहीं होते अगर हम सिंपल ये रेमेडी भी फॉलो करते। तो अगर अभी तक भी चैनल को SCRIBE नहीं किया, चैनल SCRIBE करना है। और कील मुहासे वालों के लिए बहुत ही सिंपल है, बहुत सिंपल।
आपको क्या करना है, जो तुलसी के पत्ते हैं, पाँच तुलसी के पत्ते लेने हैं, दो चम्मच चावल लेने हैं, ठीक है। इसको आधी कटोरी पानी में चावल लेने हैं राशन वाले, आधी कटोरी पानी में सोक करना है दोनों चीज़ों को। सुबह उठ के अच्छे से मसलना है, मतलब चावल को भी पूरी तरह से बारीक पीस देना है, ठीक है, और तुलसी के पत्तों को भी, और पतली छन्नी में उसको रख देना है, जो उसका पानी निकलेगा उसको आप स्प्रे बॉटल में डाल के रख लीजिए और दिन में दो से तीन बार आप स्प्रे करिए, तो जिनके कील मुहासे ब्लैक हेड सब चीज़ें हैं वो भी पूरी तरह से क्योर होना स्टार्ट हो जाएंगी। होम रेमेडी सपोर्टिव ट्रीटमेंट होता है, जो परमानेंट कॉज है उस पर आपको काम करना है। जैसे कि मैंने वीडियो की स्टार्टिंग में ही बोला कि जो इनके फैक्टर है ना उस पर काम करना बहुत इंपॉर्टेंट है। रेमेडी के लिए चैनल है, ये रेमेडीज़ हैं, बट अगर प्रॉपर कॉज पे काम करना है ताकि परमानेंट सॉल्यूशन मिल जाए तो उसके लिए आप पहले फाइंड करिए, फिर उस पर काम करना स्टार्ट करिए। बहुत से लोग एलर्जिक होते हैं, आप उन चीज़ों को भी क्योर कर सकते हो। तो I hope कि ये वीडियो आपके लिए यूज़फुल हो, ये रेमेडी यूज़फुल हो। कमेंट्स में ज़रूर बताना कि किसने किसने ये चैलेंज एक्सेप्ट किया है। अब डेली हम वीडियो लेके आएंगे 7 Days Challenge के अकॉर्डिंग और देखते हैं कितने लोग हमें ज्वाइन करते हैं। आप लोगों ने Upasana Ki Duniya को बहुत प्यार दिया है। जो भी शिद्दत से सेवन सेवन डेज़ के चैलेंज एक्सेप्ट करेगा, बिफोर आफ्टर मुझे पिक्चर शेयर करेगा, उन्हें हमारी तरफ से बहुत ही अमेजिंग सा गिफ्ट हैम्पर मिलेगा। हम व्हाट्सएप पे आपसे कनेक्ट करेंगे और आपका एड्रेस मंगवाएंगे और गिफ्ट हैम्पर, चाहे वो फेस वॉश है, मिरेकल ऑयल है, नवारा ग्लो क्रीम है, जो भी हमारे प्रोडक्ट रहते हैं वो हम आपको प्रोवाइड करेंगे। आप लोगों ने Upasana Ki Duniya को बहुत प्यार दिया है, आगे भी इसी तरह से देते रहे। Upasana Ki Duniya को बहुत सारा प्यार देने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया।